नमस्कार UNILearn की एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम करेंगे मॉड्यूल 8। वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि काफ़ी लोगों की दिक्कत रहती है। तो मैं एक एक मॉड्यूल्स की सारी वीडियो बना रही हूँ। मेरे चैनल पर जाकर आप बाकी के मॉड्यूल्स की वीडियो चेक कर सकते हैं। अभी हम 8वें नंबर पे हैं। मैंने ये सारा चीज़ें ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, पर मैं आप लोगों की हेल्प के लिए ये वीडियोस बना रही हूँ, तो इसे शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले मॉड्यूल 8 पे क्लिक करते हैं। ध्यान रखिएगा आपका नेटवर्क कनेक्शन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। आप कोशिश करिएगा कि जैसे ही आप मॉर्निंग में अपना फ़ोन ओपन करते हैं तो नेट ओपन करेंगे तो नेट उस समय अच्छा चलेगा आपका, तो ही आप ये सारे मॉड्यूल्स कंप्लीट करें। एक दो मॉड्यूल्स एक दिन में ही कंप्लीट करें, क्योंकि नेट बहुत ज़्यादा इसमें लग जाता है और पूरा नेट भी ख़त्म हो सकता है आपका। उसके बाद एंटर का ऑप्शन आएगा, कुछ ऐसा खुलेगा। उसके बाद एंटर का ऑप्शन आएगा, तो इस एंटर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए बोलेगा ये, तो यहाँ से इसको ओके कर देंगे। फिर यहाँ से कुछ टाइम आपका डाउनलोडिंग होगा, ये 100% तक आपको वेट करना है। इसको बैक नहीं करना है आपको, नहीं तो फिर से आपको खोलने में टाइम लगेगा। फिर इसको पहले 100% तक आपको होने देना है। अगर आपका नहीं चल रहा है तो आप यहीं से स्क्रॉल करके और नेट बंद करके और फिर से ऑन करके ट्राई करें, शायद ये आपका जल्दी जल्दी होने लगे। मैं ऐसे ही करती हूँ, जैसे जब मेरा नहीं, नेट नहीं चलता है, बहुत स्लो चलता है, तो मैं नेट ऑन करके फिर से बंद करती हूँ, फिर तुरंत ऑन कर देती हूँ, तो फिर थोड़ा चलने लगता है। टाइम इसमें बहुत लगेगा, तो आपको धैर्य बनाए रखना है। मैं आपको फास्ट, फास्ट फॉरवर्ड पे करके दिखाती हूँ अपनी वीडियोज़ में, ताकि जल्दी हो सके, नहीं तो वीडियो बहुत ही लंबी बनेगी। तो आप लोग देख लीजिएगा अपना। तो यहाँ से हमारा 100% कंप्लीट हो गया और ऐसी वीडियोज़ आएगी, तो यहाँ पे आपको प्ले कर देना है। जैसे ही आप प्ले करेंगे तो आपकी वीडियो आएगी।
anganwadi की गतिविधियों में विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चों का समावेशन।
तो ये मॉड्यूल जो है टोटल 11 पेजेस का है। तो ये मॉड्यूल 11 पेजेस का है। ये पहला पेज है, यहाँ पे आपको ऊपर दिखेगा। ये पूरी वीडियो देखने के बाद नेक्स्ट वाली एरो जो है इस पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से हमारा दूसरा पेज है। ये वाली वीडियो देखने के बाद यहाँ नेक्स्ट वाली एरो पे क्लिक करके और नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ से हमारा तीसरा पेज ओपन हुआ, इसको भी देखने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। आप इसको भगा भगा मत देखिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, अभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो फिर आप भगा के देखेंगे तो बीच में कुछ इम्पोर्टेंट होगा तो आपका छूट जाएगा। फिर ये फोर्थ पेज भी देख के और नेक्स्ट वाली एरो पे क्लिक कर देंगे। यहाँ से ये पांचवा पेज, ये पूरी वीडियो देखने के बाद नेक्स्ट वाली एरो पे क्लिक कर देंगे।
यहाँ से ये सिक्स्थ पेज, इसको भी देखने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। फिर यहाँ से ये सातवां पेज आता है, पूरी वीडियो देखने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। यहाँ से ये आठवां पेज आ रहा है, इसको भी देखने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। ये नौवां पेज ओपन हुआ, पूरी वीडियो देखने के बाद यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे एक प्रश्न आया है, प्रश्न क्या है चलिए देख लेते हैं। बौद्धिक विकलांगता तथा अलग-अलग बौद्धिक क्षमता वाले बच्चों के साथ गतिविधियां करते समय किन-किन कार्यनीतियों का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, प्रत्येक गतिविधि को छोटे-छोटे चरणों में विभाजित करें, सही होगा। एक ही साथ कई निर्देश दें, नहीं। बच्चे के कार्य को आप स्वयं पूरा करें क्योंकि बच्चे कार्य करने में समय लगा रहे, नहीं। निर्देश धीरे-धीरे दें और यदि जरूरत महसूस हो तो निर्देश को दोहराएं, सही। एक संकल्पना को बार-बार और अलग-अलग तरीकों से समझाएं ताकि बच्चा संकल्पना को समझ सके, सही। तो यहाँ से तीन ऑप्शन सही होता है हमारा, पहला, चौथा और पांचवा। फिर प्रेषित करें पे क्लिक कर देंगे, सही जवाब। अब अगला पे क्लिक करेंगे। आपको प्रश्न पुनः सुने पर क्लिक नहीं करना है, नहीं तो ये पीछे हो जाएगा। अगला पे क्लिक करना है, अगला पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से दसवां पेज ओपन होता है। ये पूरी वीडियो देखने के बाद यहाँ पे एरो दिखी है, इस पे क्लिक कर देंगे। अब ये लास्ट पेज है ग्यारहवां, यहाँ से आप देख सकते हैं आप इस मॉड्यूल को सफलतापूर्वक पूर्ण कर चुके हैं। अब आप अगला मॉड्यूल आरंभ कर सकते हैं। तो अगला मॉड्यूल आरंभ करने के लिए आपको क्या करना होगा, इस एरो पे बिल्कुल क्लिक नहीं करना है, नहीं तो आप बैक हो जाएंगे। अगला मॉड्यूल करने के लिए ऊपर जो आपको एरो दिख रही है, ये वाली एरो, जो ये वाली एरो दिख रही है, इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप फिर से आपका ये जो एंटर वाला आता था वही वाला पेज ओपन हो जाएगा और वहाँ पे लिखा होगा स्टार्ट अ न्यू अटेम्प्ट। जैसे हमारा लोडिंग हो रहा है क्योंकि नेट बहुत पता नहीं क्या है, आज नेट सही नहीं चल रहा है, तो आपका वही पेज खुलेगा स्टार्ट अ न्यू अटेम्प्ट। आगे जो बॉक्स होगा उस पर क्लिक करके और फिर से आपको एंटर कर देना है। उसके बाद बैक हो जाना है। तब आपका जो है ये मॉड्यूल ग्रीन टिक हो जाएगा। ये देखिए स्टार्ट अ न्यू अटेम्प्ट का ऑप्शन आ रहा है, इस पे ध्यान मत दीजिए, ये नेट सही नहीं चल रहा था इसलिए है ये सब दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको स्टार्ट अ न्यू अटेम्प्ट का ऑप्शन मिलेगा, जैसा कि मैंने पहले बताया, और इस बॉक्स पर टिक करके फिर से आपको एंटर कर देना है। जब तक आप ये नहीं करेंगे तब तक ये ग्रीन नहीं होगा। तो जैसे इस पर टिक करके और एंटर कर देंगे हम, कुछ ऐसा फिर से वीडियो लोडिंग होगा, है ना। अब फिर से ये बैक चलेंगे, ऊपर वाली एरो से बैक कर देंगे। अब फिर से लोडिंग होगा तो आप देखेंगे यहाँ पे done complete the activity green हो जाएगा। और फिर जब यहाँ से भी बैक चलेंगे तब आपका यहाँ से डन कंप्लीट द एक्टिविटी हो जाएगा ये, और यहाँ पे रेस्ट्रिक्टेड लिखा होता है तो यहाँ पे टू डू एक्टिविटी हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि अभी आने वाली मॉड्यूल की वीडियो भी मैं लाऊंगी तो उसे भी आपको देखना है।